तो कैसे हैं आप सब लोग, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल Muft Shiksha पर, जिस पर हम ट्वेल्थ क्लास की इकोनॉमिक्स, जो कि सेकंड बुक है मैक्रो इकोनॉमिक्स, उसकी सीरीज हमने स्टार्ट की थी, जिसमें हमने पहला chapter national income and its related aggregate start किया था, जिसकी हमने पिछली दो वीडियोस में बेसिक भी पढ़ ली है। और आज हम फर्स्ट मेथड पढ़ने वाले हैं national income का, जो कि Value-Added Method है। इस मेथड को पढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक बेसिक्स वीडियो नहीं देखी है तो बेसिक्स की वीडियो ज़रूर देखिए, क्योंकि बिना बेसिक्स की वीडियो देख के अगर आप डायरेक्ट क्वेश्चन करने आते हैं तो आपको क्वेश्चंस मुश्किल लगते हैं। तभी लोगों ने मिथ फैलाया हुआ है कि national income चैप्टर जो है बहुत मुश्किल है। चैप्टर मुश्किल नहीं है, आप बेसिक्स को क्लियर करके आइए। बेसिक्स क्लियर होने से क्या होता है कि जो जो टर्म फॉर्मूले में यूज़ हो रही है वो आप ऑलरेडी जानते हैं। जब उन टर्म को आप प्रैक्टिकली यूज़ करते हैं तो उनका मीनिंग जानने की वजह से आपको वो टर्म ईजी लगती है, फैमिलियर लगती है। जब आपको टर्म के मीनिंग नहीं पता होते तो आपको फॉर्मूला ऐसे लगता है कि मुश्किल फॉर्मूला है, क्योंकि आप फॉर्मूले में जो आप टर्म देख रहे हैं वो टर्म आपने पहले पढ़ी नहीं है, उनकी डेफिनेशन आपको पता नहीं है, मीनिंग पता नहीं है, इसलिए आपको फॉर्मूला ऐसे लगता है कि रटना पड़ रहा है। तो आप पहले एक्सप्लेनेशन वीडियोस देखिए जिसमें बेसिक्स, बेसिक्स पढ़ाए गए हैं national income के, फिर उसके बाद इस वीडियो पर आइए और ये वीडियो देखिए जिसमें हम आज हमारा gross value added method start करेंगे, जिससे कि national income कैसे फाइंड की जाती है आज देखेंगे। Gross value added, gross value added method एक national income निकालने का मेथड है। और भी दो मेथड है, Expenditure method और Income Method, बट आज हम ग्रॉस Value-Added Method के थ्रू देखेंगे कि national income कैसे फाइंड की जाती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम हमारा आज का Value-Added Method. अगर आप हमारी वीडियो पे पहली बार आ रहे हैं तो आप इस स्कैनर को स्कैन करके हमारी वीडियो पे डायरेक्ट पहुंच सकते हैं। अगर कोई भी ऐसा पर्सन है जो बहुत नीडी है और Education का एक्सपेंस बियर नहीं कर सकता है, तो आप इस स्कैनर का स्क्रीनशॉट ले लीजिए और एक शेयर, स्क्रीनशॉट का एक शेयर अगर किसी की मदद कर सकता है तो आपको उस एक शेयर को करने में एक सिंगल रुपीस भी खर्च नहीं होगा। तो एक ऐसा शेयर जो किसी की ज़िंदगी बदल सकता है, तो मैं जानता हूँ कि वो आपके लिए बहुत मुश्किल नहीं होगा। सिर्फ एक शेयर कर दीजिए ताकि कोई ऐसा पर्सन, ऐसा स्टूडेंट जो Education एक्सपेंस बियर नहीं कर पा रहा है, कोचिंग की उसको ज़रूरत है लेकिन वो कोचिंग नहीं ले पा रहा है, तो हमारी वीडियो के थ्रू सारे कॉन्सेप्ट ईजिली क्लियर कर सकता है और अपने एग्जाम की प्रिपरेशन भी कर सकता है। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा इस क्यू आर कोड को शेयर करिए और आप ये क्यू आर कोड किसी भी ऐप से, किसी भी ऑनलाइन एप्लीकेशन से, चाहे वो फ़ोन पे है, गूगल पे है, पेटीएम है या और कोई भी लेंस स्कैनर जो है आपके फ़ोन में, उससे स्कैन करेंगे तो आप डायरेक्ट हमारे चैनल पर पहुंच जाएंगे। चलिए, हमने इंट्रो भी दे दिया था लास्ट वीडियो में कि हम, अ, नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं हमारा एस्टिमेशन ऑफ national income, जिसका पहला मेथड जो हम पढ़ेंगे वो क्या पढ़ेंगे, हम पढ़ेंगे ग्रॉस Value-Added।
तो ग्रॉस Value Added Method, जिसको Product Method भी कहते हैं, उसका हमने फॉर्मूला भी देख लिया था। फॉर्मूला क्या था कि जो ग्रॉस Value Added है उसके अंदर जो हम फाइंड करते हैं वो हम फाइंड करते हैं GVA, gross value added at market price. और जो ये निकल के आता है इस मेथड से, वो निकल के आता है मार्केट प्राइस पे, फैक्टर कॉस्ट पे नहीं निकलता है। किस पे निकलता है? मार्केट प्राइस पे, कि मार्केट में अब प्रोडक्ट की वैल्यू कितनी है, यानी कि ऑल एंड एवरेज जो भी चीज़ें जुड़नी थी अब उसके अंदर जुड़ चुकी हैं प्रोडक्ट के अंदर, अब मार्केट में उसकी वैल्यू क्या है वो निकल के आता है किससे? ग्रॉस Value Added Method से। तो ग्रॉस Value Added Method का अगर फॉर्मूला देखें तो सबसे पहले उसमें सेल की हमने सेल कितना कर दिया, क्योंकि जो सेल कर दिया उससे भी इनकम आई होगी। फिर उसके बाद change in stock, change in stock क्या होता है, आपके ईयर के स्टार्टिंग में कितना स्टॉक था ओपनिंग और ईयर के एंड में कितना स्टॉक था क्लोजिंग, उसका जो बैलेंस होता है उसे बोलते हैं चेंज इन स्टॉक। तो ओपनिंग स्टॉक में से क्लोजिंग स्टॉक हटा देंगे तो जो हमारे पास बिजनेस में रिटेन बचा है वो हमें पता लग जाएगा, तो वो उससे भी कुछ ना कुछ इनकम आने वाली है। लेकिन हम उसको क्यों कैलकुलेट कर रहे हैं, क्योंकि वो भी प्रोड्यूस हुआ है during the accounting year, first April से थर्टी फर्स्ट मार्च के बीच में वो भी प्रोड्यूस हुआ है, सेल नहीं हुआ लेकिन बिजनेस के अंदर तो है, उसकी कुछ ना कुछ वैल्यू तो है, तो इसलिए उसको भी इंक्लूड करेंगे। बाकी जो इंटरमीडिएट कंजम्पशन है उसको माइनस करेंगे। इंटरमीडिएट कंजम्पशन को माइनस क्यों करेंगे, क्योंकि जब हम किसी प्रोडक्ट की सेल वैल्यू लेते हैं तो सेल वैल्यू के अंदर उसकी कॉस्ट भी ऑलरेडी इंक्लूड होती है, और कॉस्ट के अंदर जो फैक्टर कॉस्ट होती है उसके अंदर इंटरमीडिएट कंजम्पशन का जो एक्सपेंस होता है ऑलरेडी इंक्लूड होता है। फैक्टर कॉस्ट के अंदर जब ऑलरेडी इंटरमीडिएट कंजम्पशन का एक्सपेंस यूज हो चुका है, अगर उसको हम दोबारा ऐड करते हैं तो क्या हो जाएगा, डबल काउंटिंग हो जाएगी, तो डबल काउंटिंग से हमें बचना है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, अब जीडीपी हमारा ग्रॉस Value Added Method से जो निकल के आता है वो क्या निकल के आता है, जीडीपी एमपी पे निकल के आती है, यानी कि मार्केट प्राइस पे निकल के आती है, मार्केट प्राइस। ठीक है, वो निकलती कैसे, वो क्या होता है एक्चुअल में, वो होता है sum of GAV MP of all sector. बोला है कि किसी एक सेक्टर का नहीं, सिर्फ प्राइमरी सेक्टर का, सेकेंडरी सेक्टर, टर्सरी सेक्टर नहीं, क्योंकि हम national income निकाल रहे हैं तो कंट्री के अंदर जितने भी सेक्टर हैं जब उनकी सबकी ग्रॉस Value Added करेंगे तब जो टोटल निकल के आएगा वो होता है हमारा जीडीपी एट एमपी। और ये जीडीपी भी क्या शो करती है, इकोनॉमी की ग्रोथ को शो करती है। तो जीडीपी के अंदर ऑल सेक्टर ऑफ जीएवी, हर सेक्टर का ग्रॉस Value Added को हम ऐड करेंगे तो क्या निकल के आएगा, जीडीपी निकल के आएगा। ठीक है, अब अगर आपको जीएवी निकालना है तो जीएवी निकालने का फॉर्मूला क्या है, अगर देखें तो वैल्यू ऑफ आउटपुट है। अभी हमने पीछे जो देखा था फॉर्मूला उसमें क्या था, देखो उसमें था sales change in stock minus intermediate. तो ये जो सेल्स और चेंज इन स्टॉक है ना, इन दोनों का कॉम्बिनेशन ही होता है वैल्यू ऑफ आउटपुट। क्या होता है, वैल्यू ऑफ आउटपुट।
यानी कि बिजनेस से जो बाहर निकल के आया है, वैल्यू ऑफ आउटपुट प्रोडक्शन से बाहर जो निकला, प्रोडक्शन के बाहर जो निकल के आया उसमें जो सेल हो गया वो भी प्रोडक्शन का हिस्सा था, और जो भी बिजनेस में रिटेन है रेडी है लेकिन सेल हुआ वो भी उसका ही हिस्सा है। तो जो वैल्यू ऑफ आउटपुट है वो क्या होती है, sale plus change in stock. इसलिए यहाँ पर आपको दूसरा जो फॉर्मूला बनाया उसमें क्या लिखा, वैल्यू ऑफ आउटपुट और माइनस इंटरमीडिएट कंजम्पशन, क्योंकि इसके अंदर ही आपकी सेल्स इंक्लूड है और इसके अंदर ही आपका चेंज, ये चेंज का सेल्स में सिंबल है, चेंज इन स्टॉक इंक्लूड है, ठीक है। अब चेंज इन स्टॉक से अगर हमें निकालना है क्या, नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट अगर निकालना है तो कैसे निकलेगा, तो हमने सीखा था, हम फॉर्मूले सीखे थे तीन, क्या, gross equals to net plus depreciation, यही सीखा था। अब आप एक बताओ, अगर हम ग्रॉस Value-Added Method से जीडीपी एमपी निकाल रहे हैं, लेकिन हमें चाहिए क्या, एनडीपी एफसी, मतलब पी और डी तो आपका सेम है, ठीक है, इनको हमें निकालने की जरूरत नहीं है। आपको जी से क्या बनाना है, एन, यानी कि आपको ग्रॉस से नेट बनाना है, ग्रॉस से क्या बनाना है, नेट, नेट निकालना है तो इस डेप्रिसिएशन को इधर भेज देंगे, यानी कि ग्रॉस में से माइनस कर देंगे किसको, डेप्रिसिएशन को, तो आपको क्या मिलेगा, नेट। तो देखो किया ना, जीडीपी माइनस डेप्रिसिएशन। अब रही बात, हम जो Value-Added Method से निकालते हैं वो निकलता है मार्केट प्राइस पे, लेकिन हमें निकालना है फैक्टर कॉस्ट पे। तो इसका भी फॉर्मूला सीखा था कि मार्केट प्राइस का फॉर्मूला क्या होता है, MP equals to F C यानी factor cost plus N I T. अब हमें चाहिए फैक्टर कॉस्ट, क्या चाहिए, फैक्टर कॉस्ट, तो इसको इधर भेजना पड़ेगा। तो फैक्टर कॉस्ट निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, एम पी माइनस में एन आई टी, तो क्या निकल के आएगा आपका, फैक्टर कॉस्ट, ये एफ है आपका फैक्टर कॉस्ट, ठीक है। तो एमपी में से क्या माइनस करना पड़ेगा, करना पड़ेगा एन आई टी। तो देखो ये कर रखा एन आई टी माइनस, जिससे क्या बन के आया आपका एन डी पी एफ सी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, अब जीडीपी, सॉरी जीडीपी एमपी बोलो या जीवीएएमपी बोलो, ठीक है, दोनों सेम ही होता है। ये निकल के आता है किससे, ग्रॉस Value-Added Method से, ग्रॉस Value Added Method ये निकलता है। लेकिन इससे national income कैसे निकालें, जो national income होती है आपकी, national income वो क्या होती है, वो होती है एन एन पी एफ सी, N N P F C, यानी कि नेट नेशनल प्रोडक्ट। अब आपको नेट नेशनल प्रोडक्ट बनाना है, किससे बनाना है, जीडीपी से, ठीक है। तो यहाँ लिख लेते हैं हम, हमें G D P M P से क्या बनाना है, एन एन पी। अब देखो पी तो हमें नहीं करना एक्सचेंज, ठीक है। अब बीच वाला जो है एन है वो क्या है, नेशनल, और ये क्या है, डोमेस्टिक। तो हमें नेशनल बनाना है डोमेस्टिक से, तो हमने एक फॉर्मूला सीखा था कि national equals to domestic plus N F I A, net factor income from abroad. अब हमें नेशनल बनाना है किससे, डोमेस्टिक से। नेशनल अगर बनाना तो डोमेस्टिक में क्या करना पड़ रहा है हमें, ऐड एन एफ आई ए। तो हम यहाँ पे ऐड क्या कर देते हैं, एन एफ आई ए, ठीक है। अब हमने क्या कर लिया, ये वाला एन बना दिया, ठीक है। अब हमें क्या चाहिए, नेट चाहिए, और हमारे पास क्या है, ग्रॉस। तो हमने फॉर्मूला सीखा था कि ग्रॉस का फॉर्मूला क्या है, gross equals to net plus में, प्लस में क्या आएगा, डेप्रिसिएशन। लेकिन हमें क्या चाहिए, हमें नेट चाहिए, ग्रॉस तो ऑलरेडी है, नेट चाहिए तो डेप्रिसिएशन क्या होगा, माइनस होगा। ग्रॉस में से डेप्रिसिएशन को माइनस कर दोगे आपको क्या मिल जाएगा, नेट मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, माइनस में डेप्रिसिएशन, ठीक है। आई बात समझ में? यहाँ पे भी देखना चाहते हो, देखो जीडीपी एमपी हमारे पास गिवन था, फिर हमने उसमें से डेप्रिसिएशन माइनस किया और एनएफआई माइनस किया, ठीक है। अब बात क्या हो रही है कि हमें निकालना है फैक्टर कॉस्ट पे और इन्होंने दे रखा है मार्केट प्राइस पे। तो हमने तीसरा फॉर्मूला भी तो सीखा है कि मार्केट प्राइस का फॉर्मूला होता है factor cost plus N I T, है ना। तो हमें एफ सी चाहिए, तो एन आई टी क्या होगा यहाँ के, माइनस। तो एफ सी निकालेंगे कैसे, मार्केट प्राइस माइनस में एन आई टी। तो यहाँ पे आप माइनस कर दोगे क्या, इसको हटा दो ऐसे, यहाँ पे माइनस कर दोगे आप एन आई टी, जिससे क्या निकल के आएगा आपको, आपका निकल के आएगा net national product at F C, जिसको हम क्या बोलते हैं, national income. ठीक है फ्रेंड्स, तो फॉर्मूला बहुत आसान है, ज़्यादा मुश्किल फॉर्मूला नहीं है। ग्रॉस Value Added से आपका पहले जीडीपी निकल आएगा, जिसको जीवीए भी बोलते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, जो तीन फॉर्मूले सीखे थे हमने, ये एक आपका, दूसरा ये रहा और तीसरा ये रहा, इन तीनों के फॉर्मूले के अकॉर्डिंग चीज़ों को चेंज कर देना है। ठीक है, ये तीनों फॉर्मूले आपको याद करने पड़ेंगे। चलो नेक्स्ट देखते हैं स्टेप क्या है। अगर आप ग्रॉस Value Added Method के थ्रू national income निकालने जा रहे हैं तो पहला स्टेप क्या है आपका कि पहले आपको सेल्स देखनी है, ठीक है, और सारे सेक्टर की देखनी है, ऐसे नहीं सिर्फ प्राइमरी सेक्टर की, सेकेंडरी की नहीं देख रहे हो और टर्शरी की नहीं देख रहे, क्योंकि अगर सेल बात कर रहे हो तो हम पूरी कंट्री के अंदर कितनी सेल है उसकी बात कर रहे हैं। तो आपको ऑल सेक्टर वाइज जो सेल है वो देख लेनी है, ठीक है, उनका सम कर लेना है। उसके बाद आपको चेंज इन स्टॉक निकालना। अब चेंज इन स्टॉक कैसे निकलता है, चेंज इन स्टॉक वो निकलता है आपका ओपनिंग स्टॉक का बैलेंस करना होता है किससे, क्लोजिंग स्टॉक से। तो मुझे क्लो क्या करना है, क्लोजिंग स्टॉक में से आपका क्या कर देना है, ओपनिंग स्टॉक माइनस कर देना, तो मुझे क्या मिलेगा, चेंज इन स्टॉक मिलेगा। ठीक है, ये देखो फॉर्मूला लिखा है ना। उसके बाद आती है आपकी बारी इंटरमीडिएट कंजम्पशन को हटाने की, क्योंकि इंटरमीडिएट कंजम्पशन की जो वैल्यू है वो ऑलरेडी सेल्स के अंदर इंक्लूड होती है, तो इसको हटाना पड़ेगा। तो सबट्रैक्ट क्या करना है, इंटरमीडिएट कंजम्पशन। और याद रखें कि इंटरमीडिएट कंजम्पशन कौन सी इंक्लूड नहीं होगी, कैपिटल गुड्स की नहीं होगी इंक्लूड, क्योंकि जो मशीन है वगैरह उनको इंक्लूड नहीं करोगे, वो कैपिटल गुड्स होते हैं। इंटरमीडिएट कंजम्पशन हो गया जैसे raw material वगैरह ये सब, तो आपने इनको ऑलरेडी इंक्लूड कर लिया तो डबल काउंटिंग ना हो, तो इसके लिए क्या करना पड़ता है, इंटरमीडिएट कंजम्पशन को माइनस करना पड़ता है। उसके बाद जब आप ये तीनों स्टेप फॉलो कर लोगे तो आप पहुंचेंगे you have received at GDP at MP. ठीक है, उससे फिर आपको national income निकालनी है, तो अभी पीछे सिखाया था, देखो यहाँ हमने सीखा ना, सीख लिया। एनएनपीएफसी कैसे निकलेगा, जीडीपी से, जीडीपी हमने ग्रॉस से नेट बनाया तो डेप्रिसिएशन माइनस करा, डोमेस्टिक से नेशनल बनाया तो इसके अंदर एनएफआईए प्लस किया, और एफसी बनाया एमपी से तो इसमें से हमने एनआईटी माइनस किया। अंडरस्टूड? चलिए अब इन क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करते हैं। क्वेश्चन प्रैक्टिस करने से फॉर्मूला और भी ज़्यादा क्लियर हो जाते हैं। देखिए क्वेश्चन देखते हैं। देखो पहला क्वेश्चन आ रहा है आपके स्क्रीन पे, calculate gross value added of factor cost. जब आप बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट हो जाएंगे तो आप डायरेक्ट ही लिख सकते हैं क्वेश्चन में जो पूछा गया, क्वेश्चन के अंदर क्या पूछा गया है, G V A at F C. But जब आप बिगिनर हैं तो आप स्टेप वाइज चलेंगे। यहाँ पे जो आपको सोल्यूशन गिवन है वो गिवन है आपका सोल्यूशन डायरेक्ट सोल्यूशन। जब आप एक्सपर्ट हो जाएंगे क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करने में तो आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं, एग्जाम में आप डायरेक्ट सोल्यूशन निकाल सकते हैं। लेकिन अगर आप बिगिनर हैं तो आप स्टेप वाइज चलेंगे। आप सबसे पहले क्वेश्चन के अंदर क्या पूछा है, G V A F C पे पूछा है, लेकिन जो ग्रॉस Value-Added Method होता है आपका, ग्रॉस Value Added Method, उसमें सबसे पहले आप क्या निकालते हैं, सबसे पहले आपका निकल के आता है G V A M P. वो भी कैसे निकलता है, आपका sales plus change in stock, उसके बाद माइनस करते हो आप इंटरमीडिएट कंजम्पशन। ठीक है, तो हम पहले यही फाइंड करते हैं। देखो क्वेश्चन में सेल गिवन है क्या, यूनिट ऑफ आउटपुट सोल्ड, देखो सोल्ड गिवन है यूनिट और प्राइस, तो जब कितने यूनिट सोल्ड की है और प्राइस भी गिवन है एक यूनिट का, तो सेल निकल आएगी। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, सेल निकालने का क्या करना है, पहले और सेकंड को मल्टीप्लाई कर देना है, जिससे आपकी क्या निकल के आएगी, सेल निकल के आएगी। ठीक है, ये लो जी, सेल बन गई। उसके बाद क्या निकालना है आपको, change in stock. Change in stock कहाँ गिवन है क्या क्वेश्चन में? चेंज इन स्टॉक गिवन नहीं है, लेकिन ओपनिंग और क्लोजिंग स्टॉक गिवन है। तो आप क्या करो, ओपनिंग और क्लोजिंग स्टॉक गिवन है तो कैसे निकलता है, अभी आपको फॉर्मूले में सिखाया था कि क्लोजिंग स्टॉक में से ओपनिंग स्टॉक माइनस करना है। क्लोजिंग स्टॉक क्या है, फिफ्थ आइटम है आपका, आपको फिफ्थ आइटम में से और opening stock six item, six item को माइनस कर देना है। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद आपको क्या चाहिए, minus intermediate consumption. Intermediate consumption given है क्या, देखो ये दे रखा है इंटरमीडिएट कॉस्ट कौन सा है आपका, फोर्थ, ये भी आपने माइनस कर दिया। तो अब आपका क्या निकल के आ गया, आपका निकल के आ गया जीवीएमपी। तो निकालते हैं जीवीएमपी कैसे निकलेगा। सेल्स कैसा है, फर्स्ट और सेकंड, फर्स्ट कितना है आपका वन थाउजेंड इंटू कर देना है थर्टी से, प्लस फिफ्थ आपका, फिफ्थ आइटम आपका क्लोजिंग स्टॉक कितना है थ्री थाउजेंड माइनस सिक्स आइटम कितना है टू थाउजेंड माइनस में आपका इंटरमीडिएट कंजम्पशन वो रहा फोर्थ आइटम कितना है बारह हजार। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अब देखो ये वन थाउजेंड को थर्टी से करोगे कितना है आपका थर्टी थाउजेंड प्लस ये थ्री में से टू थाउजेंड गया तो बच गया one thousand minus twelve thousand. अब इनको बैलेंस करना है, ये आपके कितने हो गए thirty one thousand minus twelve thousand, कितना होगा आपका जीरो जीरो जीरो, इलेवन में से टू गया नाइन, टू में से वन गया वन, तो आपके कितने बच गए ये नाइनटीन थाउजेंड बच गए। ठीक है फ्रेंड्स, अब आपको क्या निकालना है, अब आपको निकालना है G V A F C। आपने किस पे निकाला है, एम पी ए पे, तो जी वी ए आपको एफ सी करना है। अब तो आपको G V A M P given है, अभी आपने निकाला, अब एम पी से एफ सी बनाना है, तो हमने अभी फॉर्मूला सीखा था ना, एम पी का फॉर्मूला क्या होता है, F C plus N I T. तो आपको एफ सी चाहिए, तो एन आई टी इधर आके क्या होगा माइनस, तो माइनस कर दो एन आई टी, तो ये था आपका नाइनटीन थाउजेंड और माइनस करोगे एन आई टी। क्या एन आई टी गिवन है, देखो नेट इनडायरेक्ट टैक्स है क्या, excise duty, net indirect tax मतलब ये इसके अंदर इंक्लूड होगा, क्योंकि एक्साइज ड्यूटी भी टैक्स होता है आपका, सेल्स भी आपका टैक्स होता है, और सब्सिडी यहाँ दी नहीं है, तो नेट इनडायरेक्ट टैक्स की जगह आपको ये दोनों आइटम यूज करने हैं। तो ये दोनों आइटम क्या आ गए हैं आपके, आपका सेवेंथ आइटम प्लस में एट्थ आइटम। ठीक है, तो इससे आपका क्या निकल के आएगा सोल्यूशन, नाइनटीन थाउजेंड माइनस सेवेंथ का है आपका ट्वेंटी फाइव और दूसरे का thirty five, twenty five hundred plus thirty five hundred, तो कितना निकल के आएगा आपका, देखिए इसको यहाँ पे सॉल्व कर देते हैं, नाइनटीन थाउजेंड में से सिक्स थाउजेंड माइनस, तो आपका फाइनल आंसर क्या निकल के आएगा, थर्टीन थाउजेंड। देखो आ गया ना। तो ये हमने स्टेप वाइज किया है, आप ये डायरेक्ट क्वेश्चन भी कर सकते थे, आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे क्या निकालना है आपको, calculate net value added at factory cost. Net value added N, net N हो गया, वैल्यू वी, ठीक है, ए एडेड, और किसमें निकालना है, फैक्टर कॉस्ट यानी कि एफ सी पे। तो वही करेंगे हम। सबसे पहले हमारा जो फॉर्मूला निकलता है किससे, ग्रॉस Value Added Method से। ग्रॉस Value Added Method फॉर्मूले से हमारा सबसे पहले क्या निकलता है, G V A M P, यही निकलता है। वो कैसे निकलता है आपका, sales plus change in stock और माइनस में क्या करते हैं आप, माइनस में intermediate कंजम्पशन, ठीक है। तो अब सेल्स देखो, क्वेश्चन में सेल्स गिवन है क्या, सेल्स आउटपुट सोल्ड यूनिट, देखो ये गिवन है, यूनिट गिवन है लेकिन, और प्राइस गिवन है, ये रहा प्राइस पर यूनिट। तो जब यूनिट गिवन हो सोल्ड और प्राइस गिवन हो तो सेल्स निकाल ही सकते हो। तो सेल कैसे आएगा आपका, सेल आएगा आपको निकल के थर्ड आइटम और मल्टीप्लाई में आपका फोर्थ आइटम, ये आ गई आपकी सेल। फिर चेंज इन स्टॉक, क्या चेंज इन स्टॉक गिवन है, देखो ये गिवन है, फिफ्थ आइटम गिवन है आपका चेंज इन स्टॉक ना, तो ये क्या होगा प्लस में चेंज इन स्टॉक, कौन सा फिफ्थ आइटम है आपका। उसके बाद intermediate consumption, intermediate consumption given है कहीं, इंटरमीडिएट कॉस्ट ये रहा ना आपका, कौन सा आइटम है आपका, सिक्स्थ आइटम है, तो माइनस में आएगा आपका सिक्स आइटम, ठीक है। तो बस इतना कर लो पहले। थर्ड आइटम क्या आपका टू थाउजेंड इंटू में फोर्थ टेन प्लस में फिफ्थ आइटम, फिफ्थ कितना आपका माइनस का फिफ्टी, ठीक है। उसके बाद आपका इंटरमीडिएट कंजम्पशन टेन थाउजेंड, इनको सॉल्व करोगे ये आएगा आपको ट्वेंटी थाउजेंड माइनस का फिफ्टी माइनस में टेन थाउजेंड। देखो ट्वेंटी थाउजेंड से टेन थाउजेंड गया टेन थाउजेंड, टेन थाउजेंड में से फिफ्टी माइनस कर दो कितना आ जाएगा नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड फिफ्टी, है ना। इसमें फिफ्टी और डाल दूंगा तो कितने हो जाएंगे, टेन थाउजेंड हो जाएंगे। अब आपको निकालना क्या है, एन वी ए निकालना है, और आपने भी क्या निकाला है, G V A, N V A निकालना है एफ सी सी से, और आपको गिवन क्या है, G V A M P पे। अब एक एक करके चेंज करते हैं। देखो पहले तो आपको ग्रॉस से नेट बनाना है। ग्रॉस से नेट बनाने के लिए क्या करना पड़ता है, डेप्रिसिएशन को माइनस कर देते हैं। उसके बाद मार्केट प्राइस से फैक्टर कॉस्ट बनाना है। मार्केट प्राइस से फैक्टर कॉस्ट बनाने के लिए आप माइनस क्या करते हो, एन आई टी। ठीक है, अब ठीक है, अब देखो ग्रॉस Value-added की वैल्यू हमें पता है N N nine nine five zero. उसके बाद डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन का आपका कंजम्पशन ऑफ फिक्स कैपिटल ये रहा six hundred minus N I T. क्या एन आई टी हमें डायरेक्ट गिवन है? नहीं है गिवन, तो फॉर्मूला लिखोगे इसका क्या, आई टी माइनस सब्सिडी। आप ये देखेंगे क्या आई टी गिवन है, इंपोर्ट ड्यूटी, ये भी टैक्स ही होता है। इंपोर्ट ड्यूटी कितना है हमारा फोर हंड्रेड और सब्सिडी कितना है फाइव हंड्रेड, तो इनको यहाँ पे रिप्लेस करेंगे। ये आ गया आपका सिक्स हंड्रेड माइनस आई टी कितना है आपका, यानी कि ये आपका आई टी ही के अंदर इंक्लूड होगा, कितना है फोर हंड्रेड माइनस सब्सिडी कितनी है फाइव हंड्रेड। ठीक है, अब आप देखो इसको बैलेंस करते हैं तो ये माइनस, इसको माइनस कर दो तो पहले आपका क्वेश्चन इजी हो जाएगा। सिक्स हंड्रेड जाएंगे तो कितने बचेगा नाइन थ्री फाइव ज़ीरो। ठीक है, और यहाँ से हम बैलेंस करेंगे तो क्या आएगा माइनस का हंड्रेड और ये nine three five zero minus minus plus का हंड्रेड। फाइनल आंसर आपका निकल के आया नाइन फोर फाइव ज़ीरो। ठीक है, नौ हज़ार तीन सौ पचास और फाइनल आंसर आया आपका नौ हज़ार चार सौ पचास, जो कि हमें क्या निकालना था, net value added factor cost. देखो यहाँ पे डायरेक्ट भी निकाल रखा है, आप डायरेक्ट भी सारे आइटम रख सकते थे, लेकिन अगर आप बिगनर हैं, स्टेप वाइज करना चाहते हैं तो पहले आप G V A M P निकालिए, उसके बाद इसको कन्वर्ट करिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आप क्वेश्चन को घर पे जल्द से ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें तो आपकी इनकी कमांड बाजेगी। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, find the net value added at market price. क्या निकालना है, एन वी ए किस पे, एम पी पे निकालना है। चलो काम आसान हो गया, आपको मार्केट प्राइस पे ही निकालना है। तो पहले आप जी वी ए एम पी निकालोगे, किसमें, किस फॉर्मूले से निकलेगा, सबसे पहले सेल्स, उसमें आपको क्या इंक्लूड करना है, चेंज इन स्टॉक, और माइनस क्या कर देना है, इंटरमीडिएट कंजम्पशन। इसको शॉर्ट में लिख दे रहा हूँ मैं, आईसी मतलब इंटरमीडिएट कंजम्पशन। अब देखो आपका G V A M P sales, sales कितना है आपका, सेल्स देखो, देखो सेल्स हर बार वही है, यूनिट वाइज दे रहा है तो आपको प्राइस से इंटू करना पड़ेगा। तो पहला आपका सेल्स, दूसरा आपका प्राइस, ठीक है। उसके बाद चेंज इन स्टॉक क्या गिवन है, चेंज इन स्टॉक क्वेश्चन में इंटरमीडिएट कॉस्ट, डेप्रिसिएशन, ये रहेगा आपका फिफ्थ आइटम आपका गिवन है चेंज इन स्टॉक, ठीक है। उसके बाद क्या चाहिए आपका, माइनस इंटरमीडिएट, इंटरमीडिएट ये दे रखा आपका कितना है, सेवन्थ आइटम, ठीक है। अब निकालो इसको, फर्स्ट है आपका 800, मल्टीप्लाई करना है 20 से, सेल्स आ जाएगी। फिर फिफ्थ आइटम आपका माइनस का 500, माइनस में क्यों आ रहा है आपका चेंज स्टॉक, हो सकता है कि ओपनिंग स्टॉक कम था और क्लोजिंग स्टॉक, ओ सॉरी क्लोजिंग स्टॉक ज़्यादा और ओपनिंग स्टॉक कम है। उसके बाद आपका I T I C intermediate का कॉस्ट कितनी है, 8000। अब देखो कितना है, थ्री जीरोस और एट टू जा सिक्सटीन, माइनस का फाइव हंड्रेड माइनस का एट थाउजेंड, सिक्सटीन में से आपका एट थाउजेंड गया, एट थाउजेंड बचा और एट थाउजेंड में से फाइव हंड्रेड गया तो बच गया सेवेंटी फाइव हंड्रेड, ठीक है। अब हमें क्या निकालना है, एन वी ए निकालना है, हमारा G V A M P है ऑलरेडी, तो N V A M P निकालना है, किससे, जी वी ए एम पी से। तो सिर्फ क्या करना है, ग्रॉस से नेट बनाना है। तो ग्रॉस से नेट बनाने के लिए क्या करना पड़ता है, डेप्रिसिएशन को माइनस करना पड़ता है। तो ये वैल्यू है सेवेंटी फाइव हंड्रेड और डेप्रिसिएशन हमारा कितना है, डेप्रिसिएशन वन थाउजेंड, तो आपका निकल के आ गया सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड। ये आ गया आपका फाइनल आंसर। आसान है क्वेश्चन, ज़्यादा मुश्किल नहीं है, आप करते रहेंगे प्रैक्टिस तो हो जाएगा। देखो फाइनल नेक्स्ट देखो, calculate sales from the following data. Sale निकालनी है इस बार, तो इसका मतलब आपको क्वेश्चन के अंदर ऑलरेडी कुछ गिवन होगा। क्वेश्चन के अंदर क्या गिवन है देखो, net value added factory cost, ये गिवन है आपको। और अगर हम फॉर्मूले के थ्रू चलें तो हमें फॉर्मूले में क्या गिवन होता है, G V A M P given होता है, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन में ये गिवन है, तो पहले हमें G V A M P बनाना पड़ेगा, किससे, एन वी एफ सी से। तो G V A M P आप कैसे बनाओगे, आपको N V A F C given है। तो आप देखो आपको नेट से क्या बनाना है, ग्रॉस, तो क्या कर दोगे, डेप्रिसिएशन को ऐड कर दो, ठीक है। फिर आपको एम पी से वो मतलब एफ सी से एम पी बनाना है, तो आप इसके अंदर क्या कर दो, नेट इनडायरेक्ट टैक्स को ऐड कर दो। तो अब आपको गिवन है क्वेश्चन में 560 गिवन है आपका एन वी ए, और डेप्रिसिएशन देखो कितना गिवन है 60, ठीक है। उसके बाद N I T indirect tax ये रहा आपका, कितना इनडायरेक्ट टैक्स आपका 600 है, लेकिन हमें क्या चाहिए, नेट इनडायरेक्ट टैक्स। ये तो इनडायरेक्ट टैक्स है, क्या सब्सिडी गिवन है यहाँ पे, देखो सब्सिडी गिवन है या नहीं, सब्सिडी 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 तो गिवन नहीं है, क्योंकि आपका जो एन आई टी का फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, इनडायरेक्ट टैक्स माइनस सब्सिडी। क्या सब्सिडी की दूसरी कोई फॉर्म गिवन है, ये चेक करो।
कहीं भी गिवन है? नहीं, नहीं है गिवन। ठीक है, तो आपको क्या करना है, सिर्फ आईटी को ही क्या समझ लेना है, एनआईटी। तो आईटी कितना है आपका 60, ठीक है, डेप्रिसिएशन भी 60, एनआईटी भी 60। ये आपका कितना निकल के आया, 0 6 6 12 और 6 18 और 1 गया 680, कितना आ गया आपका 680। ठीक है, अब आपको क्या निकालना है, सेल निकालना है। तो अब आप जी वी एम पी का फॉर्मूला लगाओ, जी वी ए एम पी, इसका फॉर्मूला क्या होता है, sales plus change in stock और माइनस में इंटरमीडिएट कंजम्पशन। ये तो हमें गिवन है 680, सेल्स हमें निकालना है। चेंज इन स्टॉक देखो, चेंज इन स्टॉक गिवन है आपका माइनस का 30, इंटरमीडिएट कंजम्पशन गिवन है 1000। ठीक है, तो ये आपका 680 और ये आपका कितना है, sales minus 30 minus 1000, minus minus क्या हो जाएंगे आपके प्लस, लेकिन साइन माइनस का ही रहेगा, 1030। अब ये माइनस इधर आके क्या हो जाएगा प्लस 680 में हम प्लस करेंगे 1030, तो आपकी सेल्स निकल जाएगी। तो सेल्स कितनी हो गई, ये पहले से 1000 था और ये 6000, सिक्सटी, सॉरी 600, कितना हो गया 1600 और 80 1710। तो आपका आंसर क्या निकल के आया, आपका आंसर निकल के आया 1710। क्या निकल के आई, सेल निकल के आई। ठीक है, ये आपका स्टेप वाइज हो गया, और आपको डायरेक्ट अगर करना है तो ये आपको गिवन है। ठीक है, और क्वेश्चन में जिस भी यूनिट में गिवन हो वो यूनिट लगाना जरूरी है। देखो यहाँ लिखा था ना रुपीज इन लैख, तो यहाँ लैख लगाना जरूरी है लास्ट में। ठीक है, सेल्स किसके अंदर है तुम्हारी, लैख में। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं question, calculate N V A F C from the following data. N V A निकालना है, अब आपको क्या निकालना है, N V A, N V A किस पे निकालना है, एफ सी पे। तो स्टेप से चलते हैं, पहले हम क्या फाइंड करते हैं, जी वी ए एम पी, वो कैसे निकलता है, sales plus change in stock minus I I C, मतलब इंटरमीडिएट कंजम्पशन। अब आप देखो सेल्स क्या गिवन है, देखो ये गिवन कितनी है, 800, 800 आपने सेल ले ली। चेंज इन स्टॉक क्या गिवन है, चेंज इन स्टॉक आपको गिवन नहीं है, निकालना पड़ेगा। क्लोजिंग स्टॉक और ओपनिंग स्टॉक है, तो क्लोजिंग स्टॉक में आपका 20 और ओपनिंग स्टॉक आपका 50, तो 20 माइनस 50 ट्वेंटी माइनस टी। फिर आपका इंटरमीडिएट कंजम्पशन, देखो क्या इंटरमीडिएट कंजम्पशन गिवन है, इंटरमीडिएट परचेज है, और कहीं से इंटरमीडिएट का कुछ गिवन है, purchase for machinery own use ये लिखा हुआ है, तो मशीनरी है ये देखो कैपिटल है ना, तो ये आपको नहीं लेना है, ठीक है। तो आपको इंटरमीडिएट की जगह पे क्या लेना है, सिर्फ ये लेना है, ठीक है। इंटरमीडिएट कंजम्पशन ये रहा कितना, फाइव हंड्रेड, ये गया आपका फाइव हंड्रेड, एट हंड्रेड, ये माइनस का थर्टी माइनस फाइव हंड्रेड, ठीक है। अब क्या होगा, माइनस करो इन्हें, ये एट हंड्रेड था और ये कितने का माइनस फाइव थर्टी, कितना बचेगा, सिक्स हंड्रेड करो टू, टू सेवेंटी बच गया आपका, क्या बच गया, टू सेवेंटी। लेकिन अब आपको क्या निकालना है, N V A F C निकालना है, तो आप N V A F C निकालोगे किससे, G V A M P से। आपको चेंज क्या करना है, देखो एक तो एम पी से एफ सी बनाना और ग्रॉस से नेट बनाना है। तो ग्रॉस से नेट बनाने के लिए हम क्या करते हैं, माइनस में डेप्रिसिएशन, और एम पी से एफ सी बनाने के लिए माइनस करते हैं आपका एन आई टी, ठीक है। तो ये आपका टू सेवेंटी आ गया। डेप्रिसिएशन गिवन है क्या, डेप्रिसिएशन थर्ड में थर्टी, और तो हमारा डेप्रिसिएशन कितना है, डेप्रिसिएशन थर्टी, उसके बाद माइनस में N I T. N I T का फॉर्मूला क्या होता है, एन आई टी का फॉर्मूला होता है आई टी माइनस सब्सिडी। क्या क्वेश्चन में आई टी गिवन है, देखो I T I T I T I T I नहीं, सब्सिडी गिवन है कितनी, फोर्टी, तो जीरो माइनस फोर्टी, तो ये कितना आ गया टू सेवेंटी माइनस थर्टी, ये प्लस का फोर्टी, तो ये बैलेंस करोगे क्या आएगा यहाँ से टेन, तो आपका आंसर कितना हो गया टू एट्टी। देखो फाइनल आ गया आपका आंसर। अब आपको जिस भी यूनिट में गिवन है, किस में गिवन है, करोड़ में, यहाँ आपका क्या आ जाएगा, करोड़ आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, आप अगर हमारे चैनल पर स्टडी कर रहे हैं तो आपको डाउट आते ही होंगे। If you have any doubt तो you can write this doubt on a paper, क्योंकि डाउट्स को याद रखना पॉसिबल नहीं है, तो आप अपने डाउट्स को इकट्ठा करिए, एक पेपर पर लिख लीजिए और उन डाउट्स को आप हमारी वेबसाइट पर जाके पूछिए। हमारी वेबसाइट है W W dot Muft dot Shiksha, जहाँ पर ask my question column given होगा आपको, उसमें आप जाइए अपने डाउट पूछिए, जिसके रिवॉर्ड में आप कॉइन भी अर्न कर सकते हैं। और आपको जो हमारे चैनल पर स्टडी प्रोवाइड कराई जा रही है वो प्रोवाइड कराई जा रही है एकदम hundred free education, hundred percent free education, एक भी सिंगल रुपीज़ आपसे चार्ज नहीं किया जाएगा। और हम एक कोशिश कर रहे हैं कि आपको हमारी वेबसाइट पे हंड्रेड प्लस सब्जेक्ट प्रोवाइड कराएं, ताकि आपको किसी भी सब्जेक्ट के लिए कहीं और ना जाना पड़े, आपको सारी Education हमारे चैनल पर मिल जाए। और हम सिर्फ आपको सिलेबस नहीं करा रहे हैं, आपके साथ आपके एग्जाम की प्रिपरेशन भी करवाएंगे, ताकि आपके सिर्फ एक जगह पढ़े और दूसरी जगह प्रिपरेशन करें, ऐसी प्रॉब्लम ना झेलनी पड़े, तो आप सीधे प्रिपरेशन भी हमारे साथ कर सकते हैं। मैंने पिछली बुक कंप्लीट कराई है इकोनॉमिक की, इंडियन इकोनॉमी, उसकी प्रिपरेशन भी कराई है, आप उनको प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं। और अगर आप हमसे हमारे किसी भी अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जुड़ना चाहते हैं तो फेसबुक पर, ट्विटर पर, इंस्टाग्राम पर, यूट्यूब पर, टेलीग्राम पर या फिर लिंक्डइन पर आप कहीं पे भी हमसे हमारे डोमेन नेम Muft Shiksha सर्च कर कर हमारे किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमसे जुड़ सकते हैं। आज की वीडियो में ग्रॉस Value Added Method से इतना ही। आपसे हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नए मेथड के साथ, Income Method, national income को कैलकुलेट करने का, उसके कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे, कुछ कॉन्सेप्ट को क्लियर करेंगे। और जो भी आपके डाउट होते हैं तो आप हमारी वेबसाइट पर जाकर W W W dot Muft dot Shiksha के अंदर आस्क माई क्वेश्चन कॉलम के अंदर पूछिए, आपके डाउट क्लियर किए जाएंगे। और मैं आपका एजुकेटर रिंकू शाक्य आपके साथ एग्जाम तक यूं ही बना रहूंगा आपकी प्रिपरेशन कराने के लिए। और आपको कोई भी क्वेरी होती है तो आप कमेंट में भी मुझसे पूछ सकते हैं। और आप ज़रूर बताइए कि आप ये वीडियोस कौन सी स्टेट से देख रहे हैं, स्टेट कमेंट में आप आपकी स्टेट का नाम भी ज़रूर बताइए। Till then take care, bye bye. मैं आपका एजुकेटर रिंकू शाक्य, जैसा कि हमेशा कहता हूँ, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, खुशियाँ फैलाते रहिए।